Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Jharkhand Staff Selection Commission JSSC की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म फिलअप प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है ये आपके फ्रेंड्स JSSC में जो इनवाइट की गई है, ये आपके JDLCCE 2021 एग्जाम के लिए है, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर, वहाँ पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो 7 फरवरी 2022 से 8 मार्च 2022 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा आपको age limit, application fees, vacancies की डिटेल और आपकी जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। साथ में आपको अप्लाई का लिंक भी देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ पर एप्लीकेबल हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। बात करेंगे इस वीडियो में इसके फॉर्म फिलअप प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये इसका देखिए ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है, जहाँ से आप इसमें आवेदन करते हैं। यहाँ पर आपको कुछ यहाँ पर डेट दी गई है, इसके बाद हेल्प डेस्क नंबर दिया गया है और आपको न्यू रजिस्ट्रेशन का एक टैब मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर अपने जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है इसको स्टार्ट करना है रजिस्ट्रेशन करने के लिए। तो सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करते समय आपको डिटेल फिल करनी है, आप इंडियन सिटीजन है या नहीं है, तो आप यहाँ पर यस करेंगे। आप लोकल रेजिडेंट हैं झारखंड के तो आप यहाँ पर यस करेंगे, और नहीं है तो आप यहाँ पर नो करेंगे। पर यहाँ पर देखिए अदर स्टेट कैंडिडेट सिर्फ जनरल में ही काउंट किए जाएंगे। पर एक कंडीशन इसके अलावा एक और है, वो ये है कि अगर आप झारखंड के निवासी नहीं हैं तो फ्रेंड्स उस कंडीशन में आपकी जो शैक्षणिक योग्यता है मैट्रिक या 10वीं क्लास, वो झारखंड राज्य में आपने प्राप्त की हो, उत्तीर्ण की हो, तभी आप इसमें एप्लीकेबल होंगे अप्लाई करने के लिए। अगर आप यहाँ पर झारखंड के निवासी हैं तो आपका जो स्टेट है, जहाँ के जो आपका डिस्ट्रिक्ट है वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका डिस्ट्रिक्ट का जो यहाँ पर रेजिडेंस सर्टिफिकेट है उसका नंबर आपको देना है, किसने ये इशू किया है और वो कब इशू हुआ है उसकी जानकारी आपको देनी होगी। नहीं है तो आपके ये ऑप्शन आपके ऑटोमेटिक डिसेबल हो जाएंगे। इसके बाद मैट्रिकुलेशन की जानकारी आपसे पूछी गई है झारखंड स्टेट से, तो आपको यहाँ पर यस करना ही होगा। इसके अलावा है लोकल कस्टम, जो आपको लैंग्वेज है उनकी नॉलेज है या नहीं है, आप उसकी जानकारी के लिए यहाँ पर यस करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, इनमें से कौन सी कैटेगरी आपकी है। अगर आपकी यहाँ पर रिजर्व कैंडिडेट है तो आपको यहाँ पर पूछा जाएगा आपका सर्टिफिकेट नंबर, सब जो सर्टिफिकेट है वो किसने इशू किया है और डेट ऑफ इशू क्या है। अगर आप पीएच कैंडिडेट है तो यहाँ पर यस कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर नो करेंगे। और अगर आप यस करते हैं तो अपने यहाँ पर पीएच कैंडिडेट के जो सर्टिफिकेट है उसकी जानकारी आपको यहाँ प्रोवाइड करनी होगी। एक्स सर्विसमैन अगर आप हैं तो आप यहाँ पर अपनी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट अगर आपके पास कोई है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। इसके बाद आपका यहाँ पर है नाम, तो आपको आपकी मैट्रिकुलेशन मार्कशीट के अकॉर्डिंग नाम यहाँ पर एंटर करना होगा। और इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपसे आपका पूछा जाएगा जेंडर, जेंडर आपको यहाँ पर एंटर करना है।
आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर आपको यहाँ फिल करना है, आपकी मेल आईडी आपको फिल करनी है और उसके बाद आप यहाँ से आपकी जो डीओबी है, मीन्स डेट ऑफ बर्थ है, वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। ये सेलेक्ट करने के बाद आपको ये कैप्चा कोड दिया गया है, ये कैप्चा कोड आप यहाँ पर फिल करेंगे और उसके बाद यहाँ से सबमिट एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा या एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा, तो अपने एप्लीकेशन नंबर, पासवर्ड, कैप्चा कोड के साथ आप यहां पर लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो डैशबोर्ड है ये ओपन हो जाएगा और यहाँ पर जो आपकी डिटेल्स हैं वो अब आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। इसके लिए फ्रेंड्स आप नीचे आएंगे और यहाँ पर आपको सबसे पहले एंटर करना है आपका यहाँ पर फादर नेम और इसके बाद आपको यहाँ पर एंटर करना होगा आपका मदर नेम। ये एंटर करने के बाद अगर आप मैरिड कैंडिडेट हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर नो करेंगे। आपका 12 डिजिट का आधार कार्ड नंबर आपको देना है और आपका कोई भी आइडेंटिफिकेशन मार्क, जैसे कट का निशान है, कोई मोल है, कोई बर्न का निशान है, आप उसकी जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये आपके अकॉर्डिंग डिपेंड करता है आपका यहाँ पर कौन सा आइडेंटिफिकेशन मार्क है। अगर ये नहीं है तो फ्रेंड्स आप इसमें नो मार्क की एंट्री भी कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे है आपका कॉरेस्पॉन्डेंस और आपका परमानेंट एड्रेस। तो फ्रेंड्स आपका जो भी परमानेंट एड्रेस है या फिर कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस है वो आप यहाँ पर फिल करेंगे। कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस है आपका प्रेजेंट का एड्रेस और परमानेंट एड्रेस होता है आपका रेगुलर एड्रेस जहां के आपके डॉक्यूमेंट्स हैं। आपका पुलिस स्टेशन कौन सा है, आपका पोस्ट ऑफिस कौन सा है, आप किस स्टेट के निवासी हैं, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, आप इसकी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं जो भी जानकारी प्रोवाइड कर रहा हूँ ये सैंपल के तौर पर है, आपको आपका जो एक्चुअल डाटा है वो आपको फिल करना होगा। अगर ये दोनों सेम है तो आप सेम पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री करेंगे। क्वालिफिकेशन में सबसे पहले आपको यहाँ पर स्कूल, कॉलेज या इंस्टीट्यूट का नाम देना है, तो आप जो भी यहाँ पर एंटर करना चाहें वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देना है फ्रेंड्स आपके बोर्ड का नाम, तो आपका जो भी बोर्ड का नाम है वो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स ईयर ऑफ पासिंग आपको देना है, आपने इसको कब पास किया है, तो आपके अकॉर्डिंग आपका जो भी पासिंग ईयर है वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। परसेंटेज आपको यहाँ मेंशन करनी है और उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सब्जेक्ट के नेम देने हैं, तो आप यहाँ पर जो जो सब्जेक्ट्स आपने पढ़ी हैं आप अपनी सब्जेक्ट्स के नेम यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद आपने डिप्लोमा या कोई हायर टेक्निकल एजुकेशन की है, डिप्लोमा या बीई बीटेक आपने एग्रीकल्चर में, सिविल में, इलेक्ट्रिकल में या मैकेनिकल में, आपने इनमें से किसमें किया हुआ है वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद सेम आपको यहाँ पर देना है आपके यहाँ पर इंस्टीट्यूशन का नाम, आपके बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम, आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है, आपकी परसेंटेज कितनी है और इसके बाद आपने कौन कौन सब्जेक्ट्स आपने पढ़ी हैं। सब्जेक्ट का नहीं तो आप यहाँ पर अपनी स्ट्रीम का नाम यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप नीचे आएंगे, नीचे आपको दी गई है यहाँ पर देखिए पोस्ट प्रेफरेंस, तो आप इनमें से किसमें पोस्ट प्रेफरेंस को देना चाहते हैं वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। आपके अकॉर्डिंग जो भी पोस्ट प्रेफरेंस आप यहाँ पर देना चाहें उसके आप एंट्री करेंगे और उसके बाद यहाँ पर दिए गए सबमिट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर देंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से प्रोसीड करेंगे पेमेंट करने के लिए, तो आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको सबमिट टू प्रोसीड पेमेंट का एक ऑप्शन मिलेगा, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपसे कहा गया है you are requested to pay your exam fees after 24 hours of submission of online application form. और इसके बाद ही फ्रेंड्स आप अपना जो फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर है वो आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर जो एक गाइडलाइन दी गई है वो आपको क्लियर फॉलो करनी है। आप जब भी रजिस्ट्रेशन करते हैं उसके फ्रेंड्स आपको वेट करना होगा और 24 आवर्स कम से कम वेट कीजिए इसको सबमिट करने के बाद, उसके बाद अपने पेमेंट को आप वेरीफाई करेंगे। इसके लिए फ्रेंड्स आपको सबमिट टू प्रोसीड जो आपका पेमेंट है उस पर क्लिक करना होगा और इसके लिए आप लॉगिन कर सकते हैं अपने पोर्टल पर। तो जब फ्रेंड्स आप पेमेंट वाले ऑप्शन पर जाते हैं तो आप इसे डिक्लेयर करते हैं, प्रोसीड करते हैं और जो एसबीआई का कलेक्ट सिस्टम है यहाँ से आपको पेमेंट करना होगा और यहाँ पर आप चूज़ करेंगे इस वैकेंसी को और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर अपने एप्लीकेशन नंबर को आप देंगे और उसके बाद यहाँ से सबमिट करेंगे। इसके बाद ही अपना जो पेमेंट है वो आप यहाँ से वेरीफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं अभी पेमेंट यहाँ पर स्टार्ट नहीं हुआ है क्योंकि आपको 24 आवर्स के बाद यहाँ पेमेंट करना है। तो आपको यहाँ पर आपकी डाटा शो करेगी जब आप यहाँ पर लॉगिन करेंगे और अगर आप हैंड टू हैंड यहाँ लॉगिन करते हैं तो हो सकता है आपकी डाटा आपको शो यहाँ पर ना करे। इसके बाद है फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर ऑप्शन, जो कि आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर यहाँ पर अपलोड करना है, जिसके लिए फ्रेंड्स आप यहाँ पर जो फोटोग्राफ है उसका साइज आप देख सकते हैं 20 से 50 के बी, सिग्नेचर का साइज है 10 से 20 के बी, जो कि आप जेपीजी फॉर्मेट में यहाँ पर अपलोड करेंगे। तो बेसिक जानकारी आपकी यहाँ पर मैंने आपको बता दी है क्या क्या डिटेल्स आपको जो है फिल करनी है। और यहाँ पर फ्रेंड्स उसके बाद ओनली फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर आपको अपलोड करना होगा और आपकी जो एप्लीकेशन स्लिप है वो आपको निकाल कर अपने पास रख लेनी है। बाद में जब आप लॉगिन करेंगे तो इस लॉगिन वाले सेक्शन से आपको लॉगिन करना होगा और आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप जो अप्लाई करने की डेट है वो 8 मार्च है और फीस को पेमेंट करने की लास्ट डेट 10 मार्च रहेगी। लास्ट डेट जो है फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर को अपलोड करने की वो 13 मार्च 2022 है और एडिटिंग करने की 16 मार्च 2022 आपकी यहाँ पर रहती है। तो यहाँ पर आप वैकेंसीज की डिटेल को चेकआउट भी कर सकते हैं और आप एप्लीकेबल हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने आपको जो भी जानकारी प्रोवाइड की है, अगर आपको ये पसंद आई है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.